Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ सूजी आलू से बनने वाले एक ऐसे चटपटे मज़ेदार नाश्ते की रेसिपी जो मार्केट के बर्गर और सैंडविच से भी ज़्यादा टेस्टी है। जब आप इस नाश्ते को एक बार ट्राई करेंगे तो मार्केट के सारे स्नैक्स का स्वाद भूल जाएंगे। तो आइए इस रेसिपी को बनाते हैं। सूजी आलू का नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज के उबले हुए आलू लिए हैं। इसे मैं मैसर से मैश कर रही हूँ, आप चाहें तो हाथों से भी मैश करके ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी गुठलियाँ ना छोड़ें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आलू को मैंने मैश कर लिया है। तो इस टाइम पे हम कुछ सब्जियाँ ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक टुकड़ों में कट करके ऐड किया है। तीन लहसुन की कलियों को ग्रेट करके रखा है। साथ में आधे इंच अदरक के टुकड़े को भी मैंने ग्रेट करके डाला है। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया बारीक टुकड़ों में कट करके ऐड किया है। एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। आप चाहें तो मिर्ची की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है। आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर ऐड किया है। साथ में आधी छोटी चम्मच ही मैंने जीरा पाउडर ऐड कर दिया है। आधी छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर ऐड किया है। साथ में आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड किया है। और अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधी छोटी चम्मच से थोड़ा सा कम हल्दी पाउडर। इससे हमारे नाश्ते का कलर काफ़ी अच्छा आएगा। और अभी मैंने यहाँ पे लिया है एक चौथाई कप बारीक वाली सूजी। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो मिक्सर जार में पीस के ऐड करें। साथ में स्वाद अनुसार नमक ऐड कर दिया है। और अभी इन सब चीज़ों को हम हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको लगता है कि आपके आलू में मॉइस्चर ज़्यादा है तो सूजी आप एक से दो चम्मच और भी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है और आप देख सकते हैं कि ये हमारा आलू मसाला रेडी हो चुका है। तो इस टाइम पे मैं ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच पाव भाजी मसाला। इससे हमारे नाश्ते का टेस्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अगर आपके घर में आज अवेलेबल नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और अभी इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और ढक के पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें ताकि जो हमने सूजी ऐड की है वो अच्छे से फूल जाए। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके तो मैंने इसे ओपन किया है और इसे हमें फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये हमारा आलू मसाला रेडी हो चुका है। और अभी हम नाश्ते को शेप देंगे, उसके लिए मैंने थोड़ा सा मिश्रण हाथों में उठा लिया है और इसे दबाते हुए टिक्की का शेप दे दिया है। तो यहाँ पे ये जो टिक्की बनाई है मैंने, उसके लिए नींबू जितना मैंने मिश्रण लिया था। और अभी मैं इसे एक प्लेट में रख रही हूँ। और अभी हम एक और टिक्की बनाएंगे जो कि इससे डबल साइज का बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने आलू ले लिया है और बस इस तरह से दबाते हुए दूसरा टिक्की भी मैंने रेडी कर लिया है। तो यहाँ पे हमें ये दोनों टिक्कियों का इस्तेमाल करना है नाश्ता बनाने के लिए।
और अभी मैंने इसे भी एक प्लेट में रख लिया है और अभी यहाँ पे मैंने कुछ सब्जियाँ ली है, साथ में थोड़ा सा पनीर के टुकड़े भी लिए हैं। तो यहाँ पे जैसे हम सैंडविच में डालते हैं सब्जियाँ, वैसे मैंने स्लाइसेस में कट कर लिए हैं। तो खीरा, टमाटर और प्याज को मैंने कट कर लिया है और पनीर के भी मैंने थोड़े बड़े बड़े से टुकड़े लिए हैं। और अभी जो हमने टिक्की रेडी की थी उस पर हम प्याज, टमाटर और खीरा रख देंगे, साथ में इसके ऊपर से एक पनीर का टुकड़ा भी डालेंगे। सब्जियां और पनीर डालने के बाद जो हमने बड़ी वाली टिक्की रेडी की थी उसके ऊपर हम डालेंगे और टिक्कियों को हाथ से दबाते हुए इसे पूरी तरह से कवर कर लेंगे। दूसरी टिक्की पे भी मैंने सब्जियां और पनीर डाल के ऊपर से टिक्की रख दी है और यहाँ पे पहले वाले को मैंने हाथों में उठा लिया है और इस तरह से आलू को दबाते हुए आप इसे ढके ताकि चारों तरफ से ये बिल्कुल भी ओपन ना रहे। तो यहाँ पे आपको अगर लगता है कि आलू कहीं से कम है तो आप हल्का सा आलू मसाला लेके उसे अच्छे से पैक कर ले। तो यहाँ पे देखिए इसे मैंने अच्छे से पैक कर लिया है और ये हमारा एक नाश्ता रेडी हो चुका है और इसी तरह से मैंने दूसरे नाश्ते को भी रेडी कर लिया है। तो इसे हम करने वाले हैं फ्राई। तो उसके पहले हम बनाएंगे एक स्लरी। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है। बाउल में मैं वन फोर्थ कप डाल रही हूँ मैदा, आप आटे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक डाला है, एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड की है, आधी छोटी चम्मच अजवाइन ऐड की है, आधी छोटी चम्मच ही कलौंजी ऐड की है, साथ में एक बड़ा चम्मच मैंने तिल ऐड किया है और यहाँ पे मैंने लिया है एक कप पानी। पहले हम थोड़ा सा पानी डाल के इसे मिक्स कर लेंगे ताकि सारी गुठलियाँ निकल जाए। उसके बाद हम इसका एक पतला सा घोल रेडी करेंगे। तो यहाँ पे इसे मिक्स कर लिया है मैंने, साथ में थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर दिया है, बारीक टुकड़ों में कट करके ही डाले हरे धनिया को। और यहाँ पे आप देखें फ्रेंड, ये चम्मच को पतला सा कोट कर रहा है, बस ऐसे ही घोल हमें रेडी करना है। और अभी जो हमने ये नाश्ता बनाया है उसे हम स्लरी में डालेंगे। इसके ऊपर से इस तरह से हम घोल को डालेंगे और बस इसे हम तुरंत ही घोल से निकाल लेंगे ताकि ये बहुत ज़्यादा देर घोल में ना रहे। बस हमें पतली सी कोटिंग करनी है, इससे हमारा जो नाश्ता बनेगा वो ऑयली बिल्कुल भी नहीं बनेगा। और इसे तलने के लिए मैंने तेल डाल दिया था गर्म होने के लिए। तेल को हमें मीडियम से थोड़ा सा ज़्यादा गर्म करना है और बस इस तरह से हम नाश्ते को डालते जाएंगे। तो नाश्ते का साइज काफ़ी बड़ा है फ्रेंड, तो आप आराम से डालें ताकि आपके हाथों पे छींटे ना पड़े तेल के। तो यहाँ पे देखिए मैं इसलिए बड़े चम्मच का इस्तेमाल कर रही हूँ। और बस इस तरह से उठाते हुए जितना नाश्ता एक साथ आ सके आप पैन में डाल सकते हैं। इसे डालने के बाद आप थोड़ी देर ऐसे ही रहने दें। थोड़ा थोड़ा तेल इस तरह से आप जब डालेंगे तो स्लरी ऊपर की तुरंत ही सेट हो जाएगी। और यहाँ पे मैं अभी इसे पलट रही हूँ क्योंकि इसे डाले हुए एक मिनट हो चुके हैं और इसे हमें उलटते पलटते हुए फ्राई करना है। मीडियम फ्लेम पे ही आप इसे तले, लो फ्लेम पे बिल्कुल भी ना तले फ्रेंड। इसे फ्राई करने में पाँच से छः मिनट का टाइम आपको लग सकता है फ्रेंड्स। और यहाँ पे देख सकते हैं आप कि ये जैसे जैसे फ्राई हो रहा है ये कितना ज़्यादा टेस्टी दिख रहा है। आप इसके शेप को देखें, ये पूरा बर्गर के जैसा दिख रहा है। और अभी ये फ्राई हो चुका है तो मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है।
और बस इसी तरह से बाकी के नाश्ते को भी मैंने फ्राई कर लिया है और यहाँ पे चार आलू से मेरे पांच नाश्ते इस तरह से बन के आए हैं। और अभी मैं इसे आपको कट करके दिखाती हूँ कि ये ऊपर से क्रिस्पी तो है ही, अंदर से कितना ज़्यादा टेस्टी दिख रहा है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें, साथ में बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब भी कर लें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.